हेलो गाइज वेलकम टू माई चैनल आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी घरीली उपाय बताने जारी हूँ जिसके मदद से आप अपने बालों को काफी तेजी से लंबा और घना बना सकते हैं बालों में सीर की तवचा पे रूशी या डैन डप्स की प्रॉब्लम्स हो गई है यह भी प्रॉब्लम्स को खत्म करने का सबसे बेस्ट उपाय और न्यू तरीका आई आज केस वीडियो में जानते हैं किस तरीके से हैर मास्क बनाना है है तोनर बनाना है किस तरीके से बाल की देख भाल करना है आज किस वीडियो स्टाट करते हैं यह हैर मास्क बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको चाहिए होगा चाय की पत्ति चाय की पत्ति कोई भी कंपनिया या कोई भी ब्रान का चाय की पत्ति यूज करें आप रोज जो चाय बनाते हैं वही चाय की पत्ति य यह काफी जादा गुनकारिक होती है ग्रिन टे की रूप से भी आप इसे इस्तिमाल कर सकते हो बट मैं आप यू तरीकेशे बताऊंगी जिसके मदद से आपके बाल काफी तेजी से लंबा घना साथ ही डैंडप्स की प्रॉब्लम्स को तो जड़ से ही खत्म करने में मदद करत है तो आपको कुछ इस तरीके से लेना है और मैं चलती हूं ग्यास की और अब मैं इसे उबाल कर इसे पानी निकाल कर आपको मैं जश्ट अभी कुछ और एड करना है जो कि हमारे बालों के लिए बालों को नरिश करता है बालों को इंप्रूफ करता है जो हल्दी गुनों से कम नहीं है, चाहे हमारे बाल के लिए, चाहे हमारे फेस के लिए, चाहे हमारे किसी भी बिमारियों के लिए, किसी दर्द के लिए, किसी भी कम से नहीं है, शरीट के कई हिस्से में कई तरह का बिमारी होता है, कई तरह की प्रॉबलम होती है, यह हर प्रॉबलम को शॉल्फ करन बहुत जादा खुजलाना उस टाइम इसको लगाने से इस लगाने से आपके बाल काफी अच्छा होता है उस्चे भी चुटकाना मिलता है आपके बाल में जुड़ी बीश तमस्या को हल करने में काफी मादद करता है आपको कुछ इस तरीके से मिक्स करना है और इसे लगाने से आपको बहुत की बहुत जादा फायदा हुआ अगर मेरे बताए गए हुए तरीका आप एक से दो विक जरूर अपना यह बिल्कुल प्रकृतिक अशान उपाए है और हैर प्रोब्लम से रिलीटेट वीडियो में औ आप पिछला वीडियो भी देख सकते हैं और वीडियो पसंद आती तो प्लीज वीडियो को लाइक करें कमेंट बॉक्स में बता है और वीडियो को शेर करें और मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब कर लें मेरे से कॉंटक्ट करना चाहती हो तो कुछ सोचल मीडिया का लि